नमस्कार। आपने कल दिन भर में क्या क्या खाया? आप में से कुछ लोगों ने रोटी खाई होगी, कुछ ने चावल दाल, किसी ने आलू की सब्ज़ी और किसी ने भिंडी की सब्ज़ी। इसी तरह पंजाब में लोग पराठे खाते हैं, बिहार में लोग दही चूड़ा खाते हैं, तमिलनाडु में लोग डोसा खाते हैं, महाराष्ट्र में लोग वड़ा पाव खाते हैं। और इसी तरह अगर आप आसपास के जानवरों को देखेंगे तो वे भी कुछ न कुछ खाने के लिए ढूंढते रहते हैं। देखा जाए तो जीवित होने की सबसे बड़ी पहचान है खाने की ज़रूरत। पर ऐसा क्यों है? इसकी वजह यह है कि हमको जीवित रहने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। पर जिन पेड़ पौधों को हम खाते हैं, जैसे गेहूँ को पीस के बनाया हुआ आटा या पेड़ से तोड़े हुए फल, इन सबके पास हमारे खाने लायक खाना आता कहाँ से है? हम जानते हैं कि पेड़ पौधे अपना खाना सूर्य की रोशनी, पानी और ज़मीन से लिए हुए पोषण से खुद बनाते हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो सूर्य की रोशनी से धरती पर आने वाली ऊर्जा सिर्फ़ धूप ही नहीं, बल्कि खाने के माध्यम से भी हम तक पहुँचती है। आइए देखते हैं कैसे। पेड़ पौधे सूर्य से ऊर्जा लेते हैं और उसे खाने में बदल देते हैं। कुछ छोटे जानवर इन पेड़ पौधों को खाते हैं तो उस ऊर्जा का कुछ हिस्सा उनमें चला जाता है। फिर कुछ बड़े जानवर उन छोटे जानवरों को खा जाते हैं तो ऊर्जा का कुछ हिस्सा इन बड़े जानवरों में चला जाता है। दुनिया में बहुत सारे ऐसे पेड़ पौधे और जानवर हैं, पर बहुत चीज़ें ऐसी भी हैं जो जीवित नहीं होती, जैसे पत्थर, मिट्टी इत्यादि। इन सभी चीज़ों को सजीव हो या निर्जीव हो, मिला के कहा जाता है हमारा पर्यावरण। इस पाठ में हम पर्यावरण के कुछ पहलुओं को विस्तार से पढ़ेंगे। साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि मनुष्यों की विज्ञान और टेक्नोलॉजी में प्रगति के कारण पर्यावरण पे क्या फ़र्क पड़ा है। तो चलिए शुरू करते हैं।